आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel DG for Tech पे। आज मैं आपके लिए कस्टम रोम का रिव्यू लेके आया हूं। अब हम चलते हैं अपने वीडियो पे, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे YouTube channel जिसका नाम डीजी फॉर टेक है उसे आपको सब्सक्राइब करना है, बेल बटन दबाना है, नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करना है, मुझे सारे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट ड्रॉप करना है। आई बटन जरूर से चेक करें इस वीडियो का और डिस्क्रिप्शन भी। प्लीज इस वीडियो को पूरा देखें। अब हम आते हैं अपने रोम के अबाउट पे ताकि आपको पता चले कि कौन सा रोम है। ये जो रोम है इस रोम का नाम है SparkOS. फिलहाल ये ऑफिशियल नहीं हुआ है, यानी कि ऑफिशियल तौर से रिलीज नहीं हुआ है। तो जस्ट मुझे वीडियो बनाना था इसलिए मैं बना रहा हूं, बट आपको वीडियो के स्टार्ट में ही मैं बता रहा हूं ये रोम अभी मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा, ये भी नहीं बोलूंगा कि आप इसे डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो, चेक करो। प्राइमरी डिवाइस पे तो बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि इसके जो मेंटेनर हैं वो इसे अभी क्रिएट कर रहे हैं, फुल्ली क्रिएट नहीं हुआ है। इसमें हो सकता है कुछ मेजर बग्स हो सके, बट मैंने अभी नोटिस किया है मुझे ऐसा कुछ मेजर बग तो देखने को नहीं मिला है, बट फिर भी इसे मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा जब तक कि इसके मेंटेनर इसे ऑफिशियली टेलीग्राम चैनल्स पे या एक्सडीए वेबसाइट्स पे रिलीज ना कर दें। हम आते हैं इस रोम के डिटेल्स पे। SparkOS ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम है, वर्जन है 12.5। इसी ओएस का मैंने लास्ट वीडियो बनाया था जो था 12.2 के साथ। आप उसका वीडियो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। उनके मेंटेनर का नाम था, पिछले बिल्ड के मेंटेनर का राशिद अली कौस्ता, उन्होंने बिल्ड किया था। अब देखते हैं नए मेंटेनर, यहाँ पर मेंटेनर का नाम अननोन है और रिलीज टाइप भी अनऑफिशियल है, और पिछला जो बिल्ड था 12.2 वो ऑफिशियल रिलीज था, तो इसलिए अभी इस रोम को यूज करने की जरूरत नहीं है। एंड्रॉइड 12 है, यहाँ पर आपको डिटेल्स दिख रहे हैं। 5 जुलाई 2022 का सिक्योरिटी पैच है, 4.9 फ्यूजन कर्नल यूज किया गया है, 332 वाला मेरा फोन का मॉडल है। आते हैं फिजिकल नेविगेशन बटन लाइट काम नहीं करेगा, वनीला रोम है और मैंने फ्लेम जीएफ बेसिक यूज किया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको 5 जीएफ के लिंक मिल जाएंगे, आपको जो भी पसंद आता है आप अपने अकॉर्डिंग यूज कर लीजिएगा अगर आप इस रोम को यूज कर रहे हैं तो, बट मत करना रोम को यूज जब तक कि ये ऑफिशियल ना हो जाए। आगे बढ़ते हैं, लेफ्ट साइड पे आपको कोई गूगल पेज नहीं मिलेगा। स्वाइप डाउन करके दिखाऊं तो क्विक टाइल्स आपको एंड्रॉइड 12 का भी नहीं मिल रहा है, अपना खुद का टच दिया गया है क्विक टाइल्स पे। स्वाइप अप करके देखते हैं तो डायलर पे आपको कॉल रिकॉर्डिंग मिलने वाला है, प्ले स्टोर सर्टिफाइड है, गेम एक्सप्रेस दिया गया है और AOSP के ऐप्स दिखेंगे इसमें। जी कैम 8.1 अच्छे से काम कर रहा है और जी कैम 8.1 ही मैं सजेस्ट करूंगा। जी कैम का 8.2, 8.3 भी आ चुका है, बट मुझे वो पसंद नहीं आया है। 8.1 ही आप यूज कीजिएगा जो मैं लिंक प्रोवाइड कर रहा हूं। अब आते हैं आपको यहाँ इस, इस वीडियो पे, और मैं आपको बता देता हूं पोर्ट ऐप चल रहा है।
साथ में आपको बाकी जो फीचर्स हैं वो भी काम करता हुआ मिलेगा। ऐसा नहीं है कुछ मेजर बग अभी तक नहीं मिला है मुझे। सेटिंग्स पे चलते हैं। अब मैं आपको सेटिंग एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहली बात, हम फायर वर्क पे आएंगे जहां हमें SparkOS का मेजर सेटिंग देखने को मिलेगा। थीम्स आप यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं, लॉक स्क्रीन कस्टमाइज कीजिए, स्टेटस बार, जेस्चर, मिसलेनियस और पावर मेनू। डायरेक्ट हम मिसलेनियस ओपन करेंगे। मिसलेनियस के अंदर आप battery light, screen on off का एनिमेशन, एम्बिएंट लाइट डिस्प्ले और रीटिकर, kill app button, background, strict stand by policy और यहाँ पर स्मार्ट पिक्सल, गेम स्पेस भी आपको मिल रहा है, हिडन एप्स के भी फीचर्स मिल रहे हैं और एक नया फीचर मिलेगा जो कि है एड ब्लॉकर। और ये अगर बोला जाए, इसे अगर रेटिंग दिया जाए तो टेन आउट ऑफ सेवन है, मतलब टेन आउट ऑफ सेवन रेटिंग मैं दूंगा इसके एड ब्लॉकर को। काम कर रहा है बट ऐसा नहीं कि टेन आउट ऑफ टेन है। अब अलाउ ऐप डाउनग्रेडेड है, इग्नोर विंडोज सिक्योर है, ऑन स्क्रीन नेविगेशन बार है, बहुत सारे सेटिंग्स आपको मिसलेनियस के अंदर देखने को मिल जाएंगे। बाकी सेटिंग्स यार यहाँ पर आप इतने छोटे बच्चे नहीं हो कि मैं आप लोगों को समझाऊं, ये सब सेटिंग्स आप खुद ही समझ के जज कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कुछ नहीं है बताने लायक। ऐप पे, ऐप के अंदर आपको गेम स्पेस का सेटिंग यहाँ पर भी मिल जाएगा जो मैंने मिसलेनियस पे आपको दिखा दिया है। इससे बाहर चलते हैं, बैटरी की बात करें तो बैटरी बैकअप भी मुझे कुछ खास नहीं लगा है इस रोम पे, बट अगर आप अपने अकॉर्डिंग और चेक कर लें तो ज्यादा बेहतर होगा। जब अगर आप इसे यूज करने का मन बनाते हैं तब ध्यान रखिएगा 63% में यहाँ 19 घंटे का स्टैंड बाई टाइम दिख रहा है और स्क्रीन ऑन टाइम अगर आप 100 परसेंटेज पे मान कर चले तो अप्रॉक्स आपको है 24 घंटे का तो मिलेगा ही मिलेगा, जब 19 घंटा आपको 63% में मिल रहा है। तो ये स्टैंड बाई की बात हुई। ऑन स्क्रीन की बात करें है ना, स्क्रीन ऑन टाइम की, तो लगभग आप 4 घंटा मान के चलिए, 4 घंटा से ज्यादा आपको स्क्रीन ऑन टाइम नहीं मिलने वाला है। आगे बढ़ते हैं, स्टोरेज पे मैं अगर आपको दिखा दूं तो स्टोरेज 3.3 जीबी प्लस 4 जीबी कीजिए, यानी कि 7.3 जीबी का कंज्यूम है 3 जीबी वाले मॉडल के लिए, और इससे ज्यादा कंज्यूम मिलेगा अगर आप 4 जीबी पे फ्लैश करते हैं तो। यहां से बाहर चला जाए, साउंड्स एसेबिलिटीज पे कुछ नहीं है, डायरेक्ट सिक्योरिटीज पे चलते हैं तो सिक्योरिटी के अंदर आपको फेस लॉक तो मिल जाएगा, ऐप लॉक और स्मार्ट लॉक भी मिल जाएगा। डिसेबल आपको इसलिए दिख रहा है क्योंकि पहले आपको फेस फिंगरप्रिंट या स्क्रीन लॉक कुछ ना कुछ लॉक एक्टिवेट करेंगे तब ये लॉक एक्टिवेट होगा। आगे बढ़ते हैं, सिक्योरिटीज पे आपको एक चीज और दिखाना मैं भूल गया, वो है फोन का रोम नॉट इनक्रिप्टेड है। तो ऐसा नहीं है कि इनक्रिप्टेड रोम है यार अचानक से इसे फ्लैश कर दिए, नया रोम है, अनऑफिशियल है, अभी रिलीज नहीं हुआ है तो डैमेज हो जाएगा मेरा डिवाइस, कोई डरने की बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं, इससे बाहर निकलते हुए सिस्टम्स के अंदर आपको किसी तरीके का अपडेटर देखने को नहीं मिलेगा। बार बार मैं बता रहा हूं ये अनऑफिशियल है, अनरिलीज्ड रोम है और मेंटेनर भी अभी अननोन है, उनका नाम ऑफिशियली नहीं हुआ है।
SparkOS 12.5 है, तो कोई अपडेट देखने को नहीं मिलेगा, ऑफिशियल पे आपको देखने को मिल जाएगा। डेवलपर मैंने इनेबल किया है, 1.5 जीबी सिस्टम कंज्यूम कर रहा है, तो जितना कम रैम प्रोसेसर कंज्यूम करेगा डिवाइस उतना स्मूथ परफॉर्म करता है, क्योंकि उसके पास वर्क करने के लिए रिसोर्सेज भरपूर होते हैं। आपने कुछ कमांड दिया कि मुझे ये ऐप ओपन करना है तो वो ऐप फास्ट ओपन होगा, because उस ऐप को ओपन करने के लिए उसके पास रिसोर्सेस है। जैसे कि रिसोर्सेस का मतलब है रैम एंड प्रोसेसर। आगे बढ़ते हैं अबाउट पे, मैं आपको वापस से रिवाइंड करवा देता हूं कि ये जो है Android 12 का बिल्ड है और इस पे आपको अनऑफिशियल बिल्ड है, अननोन मेंटेनर है, वर्जन है 12.5, कर्नल आपको 4.9 फ्यूजन यूज किया गया है, सी लिनक्स इन्फोर्सिंग है और भी आपको इस तरीके के फीचर्स इसमें मिल रहे हैं। तो ये रोम ठीक है, अनरिलीज्ड है, बट फिर भी से आपसे रिक्वेस्टेड है प्लीज इसके ऑफिशियल होने, ऑफिशियल रिलीज होने का वेट करें, इतना हड़बड़ी में मत करें। मुझे वीडियो आपको देना था क्योंकि मेरे चैनल पे कुछ दिनों से वीडियो नहीं आए थे, इसलिए मैं ये वीडियो बना के आपके पास ला रहा हूं, बट आपको बार बार रिवाइंड भी कर रहा हूं। साथ में मैं आपको ये भी सजेस्ट करूंगा कि प्लीज मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा के ऑल नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करके रखें। मुझे सारे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें, मेरे वीडियो को हमेशा पूरा देखा करें, start to end I button देखें, डिस्क्रिप्शन देखें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you, have a nice day.